इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री राजकुमार जैन जी की पुण्य स्मृति में श्रीमती अंगूरी जैन, पुत्र पुत्रवधु सीए पीयूष जैन, सीए दीपाली जैन, पौत्री गौरान्वी जैन बड़ोदरा, पुत्र पुत्रवधु सीए प्रियंक जैन, श्रीमती दीप्ति जैन, पौत्री पौत्र ईवा जैन, निवान जैन मास्को, पुत्री दामाद सीएस प्रियंका जैन, श्री पंकज जैन, दोहित्री दोहित्र निष्ठा जैन, मानविक जैन भोपाल, सासुमा श्रीमती प्रेमलता जैन बालाघाट।
आप सब क्षमा धर्म के बारे में सुन चुके हो और पूरा दिन आपने क्रोध पर विजय पाने और क्षमा के अनुपालन में निकाल दिया। आज का दिन दस लक्षण महापर्व में दूसरा दिन मार्दव धर्म का है। मार्दव धर्म मृदुता का नाम है। मृदुता, कोमलता, नरमाई हमारी आत्मा का स्वभाव है। कड़कपना, उद्धतपना, अकड़ना ये आत्मा का स्वभाव नहीं है, ये कसाय का प्रभाव है। किसका प्रभाव है? कसाय भाव का प्रभाव है। और जब अहंकार मान कसाय का प्रभाव आता है तो व्यक्ति किसी को कुछ समझता ही नहीं है। कभी तन के बल को लेकर के, कभी धन के बल को लेकर के, और कभी जन संग्रह रूप जन बल को लेकर के इसकी अकड़, इसका अहंकार निरंतर बढ़ता जाता है, निरंतर बढ़ता जाता है। किसी को कुछ समझता ही नहीं। मैंने जो कहा वही सही है, मैं जो कह रहा हूं वही तुम्हें करना पड़ेगा। क्या समझते हो तुम अपने आप को?
मेरे सामने तुम्हारी औकात क्या है, तुम किस खेत की मूली हो, तुम अभी मुझे पहचानते नहीं हो। ये जितने भी वाक्य निकल रहे हैं, जितने भी वाक्य निकल रहे हैं, ये सब अहंकार के भाव हैं, मान कसाई के भाव हैं, अकड़ अहंकार के भाव हैं। अहंकार तो सोने की लंका में रहने वाले रावण का भी नहीं रहा। तुम अपनी औकात का विचार कर लो। विनम्रता, मृदुता आज भी टिकी हुई है। बारिश बहुत हुई, नदियों में उफान आया, बाढ़ का रूप ले लिया और उस बाढ़ ने अपने अभिमान अहंकार में अकड़ करके खड़े रहने वाले बड़े-बड़े झाड़ों को भी उखाड़ दिया, उनके जीवन को उखाड़ करके बहा दिया। लेकिन जब बाढ़ का पानी निकल गया, मैदान दिखाई देने लगा, तो देखने में आया कमजोर कमजोर से पौधे अभी भी खड़े हुए हैं। अरे बड़े बड़े मजबूत जड़ों वालों वाले वृक्षों को उखाड़ दिया और एक कमजोर बेल में क्यों रहे, कैसे बचे रहे? किसी ने समझाया कि सुनो, जो अकड़ करके खड़े रहे सो बह गए, और जो बिनत होकर के झुक गए वो आज भी टिके हुए हैं। मृदुता आत्मा का धर्म है। और संसार में कौन भटकाता है?
मैं बार बार कहा करता हूँ, अकड़न अकड़ और पकड़न पकड़ संग्रह वृत्ति, शब्दों पर ध्यान देना। अकड़न और पकड़न लोभ भाव, अकड़न और पकड़न में ही संसार की जकड़न है। क्या कहा? अकड़न और पकड़न में ही संसार की जकड़न है। ये जीव संसार में अकड़न और पकड़न से ही जकड़ा हुआ है। नरमाई कमजोरी नहीं है, नरमाई धर्म है। अगर किसी वृक्ष की डालियाँ झुक रही हैं, क्या अगर किसी वृक्ष की डालियाँ झुक रही हैं तो उसे कमजोरी मत समझना, बल्कि आपको ये समझ में आएगा कि ये डालियाँ इसलिए झुक रही हैं क्योंकि इन डालियों में सरसदार, रसदार बड़े बड़े फल लगे हुए हैं। जो डालियाँ फल फूलों से भरी होती हैं, उन फल फूलों के भार से वो नम्र हो जाती हैं, और जिनमें गुण स्वरूप कोई भी फल फूल नहीं है, वे शाखाएँ डालियाँ वो दंड बनी रहती हैं। अरे ये क्या हो गया? बाद में आए दांत पहले चले गए, पहले से रहने वाली जीभ अभी तक बनी, इसका कारण क्या है? दार्शनिकों ने केवल एक ही कारण बताया, दांत कड़क कठोर रहे और जिह्वा रही नरम। कठोरता के कारण दांतों को पहले जाना पड़ा और नरमाई के कारण, लचीलापन होने के कारण जिह्वा पहले से आकर के अंत तक बनी रहती है। ये प्रतीक मृदुता नम्रता का संदेश देता है। अरे भाई, आपको अगर अपनी बाल्टी में पानी भरना है तो पानी में जाकर के बाल्टी को झुकना पड़ेगा ना, और बाल्टी जब झुकेगी पानी उसके अंदर आ जाएगा।
विनम्रता हमारा धर्म है। क्या कहा? विनम्रता हमारा धर्म है। बिना विनय के विद्या आती नहीं है और विनयवान को विद्या आती भी है और निरंतर बढ़ती जाती है। इसलिए विनय के गुण को, मृदुता मार्दवता के धर्म को आप सभी को अपने जीवन में अपनाना चाहिए। अहंकार की दुनिया तो सब तरफ दिखाई देती है, उससे काम बनने वाला नहीं। चार दिना की चांदनी फिर अंधियारी रात आपको देखने में आएगा, लेकिन मार्दव धर्म, मृदुता का धर्म, नरमाई का धर्म एक बार अगर आ गया तो उसकी सुगंध सब तरफ फैल जाती है, सब तरफ फैलती है। ऐसी विनय को कमजोरी नहीं समझना। हाँ, कमजोरी नहीं है, ये तो गुणी जनों के प्रति बहुमान है, उनके प्रति आदर का भाव है, उन्हें सम्मान देने की भावना है। अगर हम दूसरे को सम्मान देते हैं तो अपना भी सम्मान होगा। आपने अगर किसी के माथे पर तिलक लगाने की भावना की और आपने अपनी पांचों अंगुलियों के बीच में से स्वागत के समय किससे? अनामिका। ये कौन सी अंगुली? अनामिका। छोटी कनिष्ठा, ये अनामिका, ये मध्यमा, ये तर्जनी और ये अंगुष्ठ। इनमें से अनामिका में आपने चंदन लिया और अनामिका में चंदन लेकर के आपने किसी के माथे पर लगा दिया।
सामने वाला तो खुश होगा ही होगा, क्योंकि आपने दूसरे को सम्मान दिया है। लेकिन उससे आपको लाभ क्या हुआ? तो कहा जाता है जो दूसरे को सम्मान देता है उसका खुद का सम्मान भी बढ़ता है। अगर आपने किसी के माथे पर तिलक लगाया तो आपकी अंगुली में वो रंग और वो गंध अपने आप आ जाएगी, आएगी ही आएगी। इसीलिए गुणों के प्रति, गुणी जनों के प्रति और गुरुओं के प्रति जो अपने मन में बहुमान, आदर, सम्मान की भावना होती है, वह विनय का धर्म माना गया है। और ऐसा विनय का धर्म जिसे मृदुता और व्यवहारिक भाषा में मार्दव धर्म कहा जाता है। देखो, इन दिनों में जो चर्चा चल रही है या दस धर्मों के जो नाम आप सुनते आ रहे हो, ये दस धर्म क्षमा, मार्दव, आर्जव, शौच आदि, ये केवल जैनियों के लिए ही है, ऐसा नहीं है। ये तो जैन जैनेतरों सबके लिए है, किसी एक समुदाय को नहीं लिखा गया है, सभी के लिए। जैसे मैं आपसे पूछूं कि बताओ मलेरिया बुखार किस समुदाय का है? हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई? हाथ उठा करके कौन कहेगा कि ये मलेरिया का बुखार केवल हमारे समुदाय का है? कोरोना की बीमारी किस समुदाय की थी? किसी एक समुदाय की नहीं, ये तो सभी की थी। अरे मनुष्य क्या तिर्यंच पशु पक्षी भी उसकी चपेट में आ रहे। तो जैसे बुखार किसी एक कौम समुदाय का नहीं है, तो उस बीमारी बुखार को दूर करने की दवाई भी किसी एक कौम समुदाय की नहीं, वो भी सभी की है। तो जैसे बुखार और उसकी दवाइयाँ किसी एक समुदाय की नहीं है, वैसे ही पाप और धर्म किसी एक समुदाय के नहीं है। पाप की प्रवृत्ति प्राणी मात्र में है, तो धर्म के रूप में आत्म गुणों की आराधना भी प्राणी मात्र की है।
ऐसे प्राणी मात्र के इन धर्मों को केवल जैन समुदाय तक सीमित मत करो। पारंपरिक रूप से जैन समुदाय इन धर्मों की आराधना करता, पूजा करता है, इसे महापर्व मान करके साधना करता है। तो क्या ये केवल जैन समुदाय के हो गए? नहीं, ये धर्म किसी एक समुदाय के नहीं है, ये प्राणी मात्र के धर्म हैं और इन धर्मों की आराधना करना प्राणी मात्र का कर्तव्य है। चाहे भारत हो और चाहे अड़ोसी पड़ोसी कोई देश हो और चाहे पूरा एशिया महाद्वीप हो और चाहे क्या बड़ी बड़ी महाशक्तियां वाले देश हों और चाहे अन्य महाद्वीप हों बड़े बड़े, जो जहां पर है प्राणी मात्र, अज्ञानता है, अहंकार है, विभाव हैं, क्रोध हैं, कसाएं हैं, सब जगह हैं, उन सबको जीतना और अपने आत्मा के स्वभाव को प्राप्त करना, यही सबका परम धर्म है। इसलिए जैन धर्म जिन शासन की व्याख्या में इस तीर्थ को न आदिनाथ का तीर्थ कहा गया, न महावीर का तीर्थ कहा गया। कहा गया तो उनके कथन को लेकर के, उनके इतिहास को लेकर के कहा गया। पर मैं तो इसे ये कहता हूँ कि ये तीर्थ सर्वोदय तीर्थ है। सर्वोदय तीर्थ, जिन शासन की परंपरा सर्वोदय तीर्थ है, ऐसा तीर्थ जिसमें सबका भला, सबका उदय, सबके कल्याण की बात हो, वो सर्वोदय तीर्थ माना गया है। जैन परंपरा में जैन धर्मावलंबी चाहे पूजा पाठ करे, चाहे स्वाध्याय सामायिक ध्यान करे, चाहे नियम संयम पाले, उसकी भावना पवित्र है और पवित्र भावना का उद्देश्य है विश्व में शांति हो, अपने देश में एकता और अखंडता बनी रहे, विविधता में एक रूपता और अनेकता में एकता, ये भारतीय संस्कृति की पहचान है। ऐसी पहचान हमारे जीवन से जुड़े, हमारा जीवन बने और कसायों के भाव अपना प्रभाव हमारे पर ना डाल पाएँ। हम सावधान रहें, सावधानी पूर्वक कार्य करें। गलतियां स्वाभाविक होती हैं, कभी दूसरे से होती हैं, कभी अपने से भी हो जाती हैं, क्योंकि इंसान इंसान ही तो है, अभी भगवान नहीं बना है। और जब भगवान नहीं बना है, इंसान है, तो गलतियां इंसान से ही होती हैं, दूसरे से हों या अपने से हों, उसकी थोड़ी समीक्षा कर ली जाए, लेकिन उलझन में नहीं पड़ना चाहिए और सुलझने का प्रयास करना चाहिए। ये सुलझन की दृष्टि और समन्वय की दृष्टि, समझौते की दृष्टि, यही बहुत बड़ा हमारा तुम्हारा सबका धर्म है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजकुमार जैन जी की पुण्य स्मृति में श्रीमती अंगूरी जैन, पुत्र पुत्रवधु सीए पीयूष जैन, सीए दीपाली जैन, पौत्री गौरान्वी जैन बड़ोदरा, पुत्र पुत्रवधु सीए प्रियंक जैन, श्रीमती दीप्ति जैन, पौत्री पौत्र ईवा जैन, निवान जैन मास्को, पुत्री दामाद सीएस प्रियंका जैन, श्री पंकज जैन, दोहित्री दोहित्र निष्ठा जैन, मानविक जैन भोपाल, सासुमा श्रीमती प्रेमलता जैन।